हुआ पूरा वहाँ पे।
जी।
हाँ जांच होने के बाद क्या बोला डॉक्टर?
वो डॉक्टर ने चेक वेक किया तो बोला कि तुम्हारा दोनों किडनी फेल है।
हम्म मतलब जांच करने के बाद सीधे बोल दिया कि दोनों किडनी फेल है।
हाँ दोनों किडनी फेल है। तो माध्यम से यही मतलब कहना चाहते हैं कि हमको जल्द से जल्द बचाया जाए, क्योंकि मैं घर का एक ऐसा कमाने वाला आदमी हूँ कि हमारे पीछे तीन भाई हैं, दो बहन है, हमारे पास जगह जगह ज़मीन भी नहीं है।
हम्म हम्म
तो हम क्या करेंगे, अगर हम चले गए तो फिर हमारा परिवार का, हमारे पत्नी का, हमारे भाई का क्या होगा। हम इस एक बार मनीष कश्यप को कॉल किए थे, लेकिन वो रिसीव नहीं किए थे।
देखिए इनके आंखों में आंसू कॉल चला आप लोगों को कि तबीयत खराब हो गया है
दू महीना पहिले।
दो महीना पहले।
हम्म।
अच्छा आप लोगों की शादी क- कितने दिन पहले हुई है?
साल।
एक साल हुआ मात्र।
हम्म।
अच्छा दोनों किडनी खराब हो गया है, अगर इलाज ठीक से नहीं हुआ तो कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। देखिए मतलब अ, बहुत समय होता तो तुम आ गया होता यहाँ पर और आकर के राजनीति करता अपने वोट का, और जाति के नाम पे तो कभी धर्म के नाम पे तुम लोग वोट तो ले लेते।
भावुक करने वाला।
पूरे bihar की यह सच्चाई है कि अगर विधायक के घर पे कोई गरीब चला जाए तो लात मार के भगा दिया जाता है, लेकिन वही विधायक चुनाव के समय में आकर के आपके घर पे झाड़ू लगा देता है।
हो। नमस्कार, मेरा नाम
भाई कुमार है और आप AB Janta bolegi न्यूज देख रहे हैं। हमारे हाथ में एक ऐसा कागज है जो किसी की ज़िंदगी और मौत का सवाल आ गया है यहाँ पर, और यह कागज़ जब से आया है एक परिवार का नींद चैन कहे तो उजड़ गया, उखड़ गया है, क्योंकि यह जिसका कागज़ है हमारे सामने बैठे हुए हैं और कहीं ना कहीं इनकी ज़िंदगी और कितने दिन की है यह भी ठीक नहीं है। आज से शायद दो महीना पहले इनको पता चला कि इनका दोनों किडनी खराब हो गया है, आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। चार भाई हैं लेकिन यह सिर्फ कमाने वाले इकलौते हैं। चार भाई छोटे छोटे हैं लेकिन चार में से तीन भाई छोटे हैं और यह बड़े थे और कमा रहे थे बाहर में। हालांकि जब पता चला तब से आकर यहाँ बैठे हुए हैं और लाखों खर्च हो चुका है। हालांकि अभी तक यहाँ कोई नेता मंत्री या फिर कोई रिपोर्टर नहीं पहुँचा है, क्योंकि यह वायरल टॉपिक नहीं है, यहाँ से कमाई उनकी नहीं होगी। क्या नाम है आपका?
दीपक कुमार।
दीपक कुमार। उम्र कितनी है आपकी?
चौबीस साल।
चौबीस साल। सबसे बड़े हैं आप अपने घर में भाई में?
जी।
कितने भाई हैं?
चार भैया है।
चार भाई हैं। अच्छा कब पता चला आपको कि आपका तबीयत खराब है और दोनों किडनी खराब हो चुका है?
मेरे को पता चला दो महीने पहले।
हाँ, क्या हुआ था सबसे पहले आपको?
सबसे पहले मेरे को थोड़ा सा उल्टी हुआ था और मेरे को चक्कर भी आने लगा था।
हम्म हम्म कहाँ रहते थे आप?
तब नासिक में।
नासिक रहते थे।
जी।
क्या काम करते हैं आप नासिक?
जी, मैं सेंटिंग का काम करता हूँ।
सेंटरिंग करते थे।
जी।
सेंटरिंग करते थे तो आपको अचानक क्या होना शुरू हुआ?
अचानक मेरे को उल्टी सूझे हुआ, फिर मेरे को भूख वूख नहीं लगता था, मैं जाता था चक्कर भी भी करता जी।
हम्म हाँ चक्कर आने लगता था काम करते करते। हाँ
फिर मैं उसके पास थोड़ा एक डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने वो चेकअप किया तो बोला कि तुम्हारा दोनों किडनी फेल।
हम्म जांच उच हुआ पूरा वहाँ पे?
जी।
हाँ, जांच होने के बाद क्या बोला डॉक्टर?
वो डॉक्टर ने चेक वेक किया तो बोला कि तुम्हारा दोनों किडनी फेल है।
हम्म, मतलब जांच करने के बाद सीधे बोल दिया कि दोनों किडनी फेल है,
हाँ दोनों किडनी फेल है। तो फिर मैंने वहाँ से गाड़ी पकड़ा और इधर आ गया।
घर आ गए।
जी।
इलाज चल रहा है आपका?
जी।
लगभग कितना रुपया खर्च कर चुके हैं आप?
अभी तक ले करीब डेढ़ लाख रुपया खर्चा हो चुका है।
कितने दिनों में?
करीब अट्ठाईस उनतीस दिनों में।
अट्ठाईस उनतीस दिनों में डेढ़ लाख रुपया खर्च कर देना, कहे तो एक, एक गरीब परिवार के लिए कितना दुखदाई हो सकता है, कितना कष्ट भरा हो सकता है, आप इस बात को समझिएगा। मात्र ये मुझे लगता है कितना रुपया महीना का कमाते थे आप नासिक में?
जी अट्ठाईस बीस हज़ार का।
अठारह बीस हजार कमाते थे।
जी।
अठारह बीस हजार कमाते होंगे, मुझे लगता है कि बचा कितना लेते थे? बहुत कम बचा पाते होंगे, खा पी के अगर रहना खाना सब कुछ मेंटेन करके।
जी। चौदह हज़ार रुपये बचाते थे बाईस चौदह हज़ार रुपया।
चौदह हजार बचा था।
जी।
चौदह हजार में भाई है, माता पिता है, पत्नी है, सब कोई है।
हाँ बहन है माता पिता हैं पत्नी है।
हाँ, सब लेकर के देखा जाए तो महीना का आप एक दो हजार रुपया भी आपके घर परिवार में नहीं बचता होगा आपके कमाई का।
जी नहीं नहीं सब वो पैसा खाने पीने में जाता जी जी जी।
खाना पीना इधर रहना खाना भाई लोग का पढ़ना में खर्चा हो जाता होगा।
जी जी जी।
सोचिए कि चार भाई में से तीन भाई पढ़ने लिखने वाला और एक भाई कमाने वाला है और एक भाई का तबीयत खराब हो गया है। दुख की बात यह है कि अभी तक यहाँ किसी का नजर नहीं पड़ा, क्योंकि यह गरीब रूप, आर्थिक रूप से गरीब है और इनकी मदद के लिए कोई नहीं आ रहा है। आपको पता है कि आपका मदद अभी तक कितने लोग कर पाए हैं यहाँ पे?
एक भी नहीं जान कोई नहीं किया है मदद।
कोई मदद नहीं आ रहा है सामने, कोई अभी तक आया ही नहीं सामने,
जी नहीं कोई नहीं मुखिया सरपंच विधायक उधायक कुछ भी नहीं किया है मदद।
कोई नहीं आ रहा है।
जी।
अच्छा, आप और किसी से मदद की उम्मीद किससे कर रहे हैं आप सामने?
अभी तो मदद के उम्मीद हम किससे कहें सब जन से बोल कि कोई मदद नहीं करता है।
कोई नहीं बोला। किस किस से बोले हैं थोड़ा बताइए हमें।
विधायक से ही बोले हैं वो हमारे विधायक हैं प्रेम शंकर यादव वो भी मदद नहीं किए बाकी किसी नहीं बोले क्योंकि हम
हाँ, हम्म, हाँ, कॉल की,
एक बार मनीष कश्यप को कॉल किए थे लेकिन वो रिसीव नहीं किए थे।
कॉल रिसीव नहीं किए थे।
जी।
नंबर कहाँ से मिला था आपको?
नंबर मेरे को एक जन दिया था व्हाट्सएप पे भेजा था तो मैंने व्हाट्सएप से लेकर
हम्म, हाँ हाँ, मतलब बड़ा कोशिश किए होंगे तो नंबर मिला होगा उनका, काहे कि नंबर मिलता नहीं है उनका।
जी जी, बहुत हाँ। जी बहुत कोशिश किए पाँच छः दिन उसमें लगा था नंबर खोजने में।
खोजने में पाँच छः दिन लगा था। सुनिएगा मनीष कश्यप जी, गरीबों के लिए हालांकि आप मसीहा है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप। आपसे मुझे कोई गिला शिकवा नहीं है, आप ना प्रधानमंत्री है, ना मुख्यमंत्री है और ना कोई मंत्री है और ना ही विधायक हैं और मुखिया भी नहीं है। आपसे मुझे गिला शिकवा नहीं है, लेकिन गिला शिकवा करना पड़ेगा क्योंकि एक गरीब इंसान आपसे उम्मीद कर रहा है। नेता विधायक से उम्मीद थी लेकिन सब कोई नाकाम है यहाँ पर, तो आपसे उम्मीद करा। पाँच दिन लगा नंबर खोजने में, नंबर लगाया गया तो आप कॉल रिसीव नहीं किया। हालांकि आपको रिसीव करना चाहिए था, कॉल रिसीव नहीं किया तो एक बार कॉल वापस करके इनसे पूछना चाहिए था कि आखिर आपको मेरे से क्या जरूरत है कि आप कॉल कर रहे हैं, लेकिन कॉल नहीं किए। हालांकि यह उम्मीद करते हैं यह वीडियो देखने के बाद आप यहाँ आएंगे और आपसे जितना होगा यहाँ मदद कीजिएगा। उनकी पत्नी है, उनसे भी हम बात करेंगे कि आखिर उम्मीद क्या करते हैं। कब पता चला आप लोगों को कि तबीयत खराब हो गया है?
दू महीना पहिले।
दो महीना पहले।
हम्म।
अच्छा, आप लोगों की शादी क कितने दिन पहले हुई है?
साल।
एक साल हुआ मात्र।
हम्म।
अच्छा, दोनों किडनी खराब हो गया है, अगर इलाज ठीक से नहीं हुआ तो कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। देखिए, मतलब बहुत भावुक करने वाला पल होता है एक परिवार के लिए कि दोनों किडनी खराब हो जाना, आप समझ सकते हैं। इस बात को मैं इनके सामने कह नहीं पा रहा हूं, लेकिन शर्म आनी चाहिए यहाँ के विधायक, तुमको शर्म आना चाहिए कि तुम नहीं आ पा रहे हो। अगर वोट का समय होता तो तुम आ गया होता यहाँ पर और आकर के राजनीति करता अपने वोट का, और जाति के नाम पे तो कभी धर्म के नाम पे तुम लोग वोट तो ले लेते हो, बुड़बक बना करके कुछ पैसे दे करके वोट के समय में, लेकिन जब असल मायनों में आपकी जरूरत होती है विधायक जी, तब आप नहीं आते हैं, ना ही किसी का फोन उठाते हैं और ना ही आपसे बात हो पाती है। आपके घर पे जाने के बाद लात मार के भगा दिया जाता है गरीबों को। यह भी सच्चाई है, पूरे bihar की यह सच्चाई है कि अगर विधायक के घर पे कोई गरीब चला जाए तो लात मार के भगा दिया जाता है, लेकिन वही विधायक चुनाव के समय में आकर के आपके घर पे झाड़ू लगा देता है, पैर पकड़ लेता है आपका, पगड़ी खोल के रख देता है कि हम हम ही आपके लिए हैं और आपके लिए करेंगे। हालांकि और भी परिवार के लोग हैं, आपकी मम्मी हैं क्या? आ, अच्छा, आपके बेटे का तबीयत खराब है, दोनों किडनी खराब हो गया है।
हम आजी हई।
अच्छा, इनकी दादी हैं आप?
हाँ।
अच्छा, दोनों किडनी खराब हो गई बा यहाँ के, तब उ मदद कोई करत है नेता उता लोग एने के?
हाँ। ना ना कोई ना।
कहाँ केहू कुछ करता।
कोनो मदद अभी तक ना मिलल?
केहू नइखे हम करत।
केहू पूछे आवते नइखे त मदद
केहू दुआर पर झाँके आवते नइखे ना।
हाँ, कहाँ कहाँ गए नहीं लोग मदद खातिर वो लोग मुखिया उखिया एने के आसपास के?
बताई बबुआ कहाँ कहाँ गइल नइखी का भैया जी?
बताव ना। हे मुखिया साहेब के लगे त गई रहनी हलू त कहलन जी अच्छा हम विधायक के लगे जहाँ तहाँ हम जातानी।
हम्म हम्म
कोई नहीं किया, कोई नहीं किया।
त कोई अभी पते लगावता लो
अच्छा, अब तो रुआ घर में कमाए ला कोई नहीं है यहाँ के अलावा, क्यों नहीं है?
ना। ना पढ़ता लो आ इहे एगो कमाए वाला रहले हम।
भैया नु एगो बानी एगो छोट एगो हियां से त घर बाहर बानी।
आ एगो हई छावड़ा बा।
आपके भाई लोग कहाँ हैं और बुलाइए, इधर आइए आप भी। देखिए इनके भाई लोग हैं और मैं क्या पूछी उनकी पत्नी से या फिर इनके भाई से। ये लोग छोटे-छोटे अभी पढ़ाई कर रहे हैं और जो एक आदमी कमाने वाला था उसके ज़िंदगी और मौत के बीच लड़ाई चल रही है। अब पता नहीं कब क्या होगा, मुझे नहीं पता है, लेकिन अगर bihar के लोग चाहे, bihar के नेता लोग चाहे, bihar के पत्रकार लोग चाहे, तो मुझे लगता है कि इनको बचाया जा सकता है, क्योंकि अभी शुरुआती दौर है, अगर चाहा जाए तो बचाया जा सकता है। हमें जैसे ही फोन आया यहाँ से हम दौड़े दौड़े चले आए, ठंडा का मौसम है, कि हो सके तो हमारे माध्यम से bihar के लोगों के पास एक संदेश जाए। और मैं चाहूँगा कि आप इनकी मदद कीजिए, आपसे जितना हो पाता है अकाउंट नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जितना हो पाता है मदद कीजिए। और जितने भी पत्रकार मेरे भाई बंधु देख रहे हैं, आप सब यहाँ आइए, दिखाइए इस खबर को। मुझे पता है कि आपको टीआरपी नहीं मिलेगा यहाँ से, लेकिन एक गरीब का मदद कर दीजिएगा तो एक इंसान का जीवन बच जाएगा।
हर एक इंसान इंसान है और इनसे हमें क्या पूछूं, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है। अब आखिर में क्या कहिएगा, अगर हो सकता है कि बड़े बड़े लोग देख रहे हो, विधायक लोग भी कोई देख रहा हो, कोई नेता देख रहा हो, कोई पत्रकार देख रहा हो, तो क्या कहिएगा उन लोगों से आप अपने माध्यम से?
हम अपने माध्यम से यही मतलब कहना चाहते हैं कि हमको जल्द से जल्द बचाया जाए, क्योंकि मैं घर का एक ऐसा कमाने वाला आदमी हूँ कि हमारे पीछे तीन भाई हैं, दो बहन है, हमारे पास जगह जगह ज़मीन भी नहीं है। तो हम क्या करेंगे, अगर हम चले गए तो फिर हमारा परिवार का, हमारे पत्नी का, हमारे भाई का क्या होगा? हम इस
देखिए इनके आंखों में आंसू है और कहीं ना कहीं बहुत दुख का मतलब घड़ी है यह एक परिवार के लिए। और इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँ, बस यही कहूँगा मनीष कश्यप भैया आपसे भी, आपके पास इन्होंने कॉल लगाया था हालांकि, और आप कॉल रिसीव नहीं किए। मुझे नहीं पता आप बिजी, बहुत बिजी रहते हैं, लेकिन उठाना चाहिए था क्योंकि बहुत आस लगा कर, बहुत उम्मीद के साथ कॉल किए होंगे आप मनीष कश्यप को,
जी, बहुत उम्मीद के साथ हमने कॉल किए थे कि शायद हमको कुछ मदद मिल जाए।
क्योंकि अच्छा क्या वो मदद करते हैं, आप देखते होंगे, हो सकता है वीडियो उनका
जी जी। जी, हम देखे हैं उनको फेसबुक में बहुत ऐसे वीडियो देखे हैं, हम हमको बहुत लाइक कमेंट करते हैं।
बहुत लाइक कर, करते हैं मनीष कश्यप को,
जी, हम जानते हैं कि हमको आने वाले समय में चाहे किसी को भी आने वाले समय में वो कभी भी किसी को मदद कर देते हैं।
मदद कर देते हैं, इसी उम्मीद के साथ कॉल किए थे।
जी, इसीलिए हम इसी उम्मीद जी, हम इसी उम्मीद के साथ उनके पास कॉल किए थे।
एक बार अपना हाथ दिखाइएगा, दिखाइए इनका हाथ, देखिए कैसे पीला पड़ गया है हाथ। और मतलब कहे तो एक आम हाथों को देखिएगा तो आपको पता चलेगा इनके हाथ में कितना अंदर है, पीला हो गया है हाथ पूरा। सोचिए कि मतलब क्या कहूँ, अगर जल्द से जल्द इलाज नहीं हुआ तो कुछ भी हो सकता है। इनका एक छोटा भाई है, इधर आइए आप भी, और इनसे क्या बात करूँ, किस क्लास में पढ़ते हैं आप?
टेंथ में।
टेंथ में है, इस बार एग्जाम पड़ेगा।
यस।
अच्छा, आप सबसे छोटे हैं कि आपसे भी छोटे हैं भाई?
नहीं भाई मैं एक मैं छोटा हूँ।
सबसे छोटे आप ही हैं।
जी।
अच्छा, आपके और भी भाई लोग, कोई तो कमाता नहीं होगा अभी इनके अलावा, यही कमाने वाले थे।
नहीं नहीं। यस।
अच्छा, इलाज के लिए आप लोग किससे मदद की उम्मीद करते हैं? बिहार का कोई बड़ा आदमी देख रहा हो, किससे उम्मीद है आप लोगों को कि जो इलाज करा सके? क्योंकि साधारण परिवार के लोगों के लिए दो किडनी खराब हो जाने के बाद इलाज करवाना संभव नहीं है, तो क्या उम्मीद करते हैं किसी से आप?
हम उम्मीद कर उम्मीद करते हैं कि मेरे भैया के इलाज करने के लिए मनीष कश्यप मेरे भैया के लिए मदद करने के लिए तैयार हो जाएँगे।
हम्म।
सोनू सूद भैया कृपया मेरे भैया को बचाने के लिए कृपया यहाँ आने के लिए प्रयोग करें। बस।
देखिए क्या पूछूं और क्या बोलूं मैं, सोनू सूद जी बहुत लोगों का मदद किए थे कोरोना काल में, उसके बाद भी बहुत सारे लोग उनके पास जाते हैं और मदद करते हैं, लेकिन एक परिवार नहीं जा सकता है यहाँ से, क्योंकि ये लोग बहुत ही असमर्थ हैं। अभी इनकी स्थिति यह है कि या मुझे लगता है कि एक किलोमीटर भी चल नहीं सकते हैं पैदल खुद से, क्योंकि दोनों किडनी खराब हो जाने के बाद इंसान सूखने लगता है, भूख प्यास नहीं लगता और इलाज चल रहा है इनका, कहे तो मतलब बहुत ही दिक्कत का समय है इनके परिवार के लिए, इनके लिए, और कहीं ना कहीं जल्द से जल्द इलाज कराने की ज़रूरत है। सोनू सूद जी के पास अगर वीडियो जा रही है तो आपसे भी मेरा हाथ जोड़कर गुजारिश है, आप पटना आए थे तो आपको भरपूर प्यार दिया बिहार के लोगों ने, और उम्मीद हम लोगों को आपसे ही होता है। आप हो गए, मनीष कश्यप जी हो गए, या फिर तमाम और भी कुछ लोग हैं, नाम कितने लोगों का लूँ, लेकिन bihar के नेताओं से मुझे उम्मीद नहीं होता है कहीं भी, क्योंकि हम लोगों के आने के बाद भी कोई नेता नहीं पहुंच पाता है। सोचिए इस बात को, कोई लड़की वायरल हो जाएगी वहाँ चले जाएंगे, क्योंकि वहाँ उनको मुद्दा मिल जाता है, वहाँ टीआरपी मिल जाता है, उनका नाम थोड़ा अगर लड़की ले ले तो फेमस हो जाते हैं वो लोग और ज़्यादा। लेकिन अगर एक गरीब को आपकी ज़रूरत है तो वहाँ भी तो आपको आना पड़ेगा ना, आपको ही चुना गया है, यहाँ के लोगों के द्वारा ही चुना गया है। अगर लोग आपको वोट नहीं करते तो आप लोग नहीं जीत पाइएगा। लेकिन इसके बावजूद अगर आप नहीं आते हैं तो कहीं ना कहीं आप bihar के लिए और आपके लिए शर्म की बात है कि आप अभी तक यहाँ नहीं पहुँचे हैं। जो भी यहाँ का विधायक हो, आपसे भी एक बार आपसे भी मैं गुजारिश करता हूँ, उम्मीद नहीं है लेकिन आपसे भी गुजारिश है, मुखिया जो है उनसे भी गुजारिश है कि आप अपने तरफ से जितना प्रयास हो सके कीजिए इनके लिए, क्योंकि बहुत कम समय होता है एक इंसान के लिए दोनों किडनी खराब हो जाने के बाद। हालांकि हम लोग आए हुए हैं, हमसे जितना हो पाएगा हम मदद करेंगे। और आप लोग जितने लोग देख रहे हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके manish kasyap, सोनू सूद भैया, manish kasyap भैया, इसके बाद भी तमाम लोगों तक पहुंचाने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि अगर एक परिवार का मदद हो जाता है आपके और हमारे चलते तो हमारे लिए यह गर्व की बात होगी और उनका जो दुआ होता है आपको जरूर लगेगा। चलिए डिस्क्रिप्शन में इनका अकाउंट नंबर मैं दे दूंगा, आप अपने तरफ से प्रयास कीजिए, हम अपने तरफ से प्रयास करेंगे, bihar के तमाम लोग प्रयास करेंगे तो हो सकता है कि इनकी जान बच जाए और यह ठीक हो जाए। जितने भी लोग देख रहे थे वीडियो को जरूर शेयर करके manish kasyap भैया को भी टैग कीजिएगा ट्विटर पे और सोनू सूद भैया को भी टैग जरूर कीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि इनकी मदद जरूर होगी। हालांकि जितने भी लोग देख रहे हैं आप सबकी यह जिम्मेदारी बनती है कि कोई भी इंसान अगर आपको ज़रूरत के लिए बैठा हुआ है तो आप सब उसकी मदद कीजिए।
जय हिंद, जय भारत, जय bihar.
कहीं और किसी और जगह, तब तक के लिए जय हिंद।